Hey guys, welcome back channel. दोस्तों I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, जैसे कि आप ये देख सकते हैं हमने एक ये ब्लाउज़ बनाया है और ब्लाउज़ की फिटिंग की सिलाई कैसे लगाई जाती है, स्पेशली जब डीप गला हो। ये आप देख सकते हैं, ये हमारा फ्रंट है, आगे का भी डीप ठीक ठाक है, अराउंड साढ़े नौ दस इंच है। और पीछे का डीप भी आप, आप ये देख सकते हैं पूरा फुल डीप है। नीचे कमर अराउंड दो इंच की ढाई इंच की स्ट्रैप है। और वैसे डीप देखें तो ऊपर से तेरह इंच गले का डीप है। तो गैस अब इसकी जो है फिटिंग की सिलाई कैसे लगाई जाएगी, जैसे कि आप ये बैक साइड में देख सकते हैं काफ़ी डीप है। स्पेशली क्या होता है कि जैसे कि आप लोग फिटिंग की सिलाई लगाते हैं तो यहाँ पे पीछे साइड में झोल आता है। आगे की फिटिंग ठीक होती है बट पीछे साइड में झोल होता है। तो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि इसकी फिटिंग की सिलाई कैसे लगाई जाएगी। तो दोस्तों ज़्यादा टाइम वेस्ट न करते हुए मैं आपको मशीन पे लेके चलता हूँ और मैं आपको फिटिंग की मार्किंग करके दिखाता हूँ। कस्टमर को जो साइज़ है वो मैं पहले आपको शो ऑफ कर रहा हूँ और उसी साइज़ के अकॉर्डिंग मैं इसकी मार्किंग कैसे करूँगा और इसकी फिटिंग की सिलाई कैसे लगाऊंगा। तो आप वीडियो पे बने रहें। ये आप देखें, ये हमारा ब्लाउज़ है, इसको मैंने पूरा ब्लाउज़ बना लिया है। अगर आपको ये प्रिंस पैनल जो फ्रंट लेयर रेडी किया गया है, अगर आपको इसकी वीडियो देखनी है तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। हमारा फ्रंट लेयर कैसे तैयार किया जाता है, ये जो गले की फिनिशिंग वगैरह है, पैड कैसे रेडी किया जाता है, उसकी वीडियो का मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। और ये आप पीछे से देखें, पीछे से भी हमारा डीप गला है, पीछे से हमारा डीप गला है और पीछे से हमारी स्ट्रैप है और स्ट्रैप भी अराउंड हमारी देखिए करीब पौने दो इंच की है। और जो आगे का गले का डीप है वो भी आप ये देख सकते हैं, आगे का गले का डीप भी दस इंच के आसपास है। ठीक है, तो ये आप देखें दस इंच आगे का गले का डीप है और पीछे का तो है ही पूरा पूरा फुल। और पीछे का आप ये देखें तेरह इंच है। ठीक है, अब मैं इसमें मार्किंग करके दिखाता हूँ आपको कि इसकी मार्किंग कैसे की जाएगी। उससे पहले एक बार मैं आपको साइज़ गाइड कर देता हूँ। ये जैसे कि आप देख सकते हैं ये इनका साइज़ है। ठीक है, ये इनका साइज़ है। चेस्ट साढ़े सैंतीस है, अपर चेस्ट छत्तीस है, कमर साढ़े तीस है, गला आगे से दस है, पीछे से तेरह है। ठीक है, साइड जिप है और ये ब्लाउज़ की कटिंग लगी हुई है, आप देख सकते हैं। तो अब इसकी मैं मार्किंग करने जा रहा हूँ फिटिंग की। तो अब आप देखिए इसको मैंने ऐसे सेंटर से पकड़ना है, ये आप देखिए, ये आप देखिए प्रिंस पैनल का ज्वाइंट और ये प्रिंस पैनल का ज्वाइंट हम आपस में ऐसे मैच करेंगे, ये हमारे फ्रंट पल्ले का सेंटर बन जाएगा। ठीक है, इस तरीके से फ्रंट पल्ले का सेंटर निकाला जाएगा। ठीक है, अब कमर जैसे कि साढ़े तीस है तो साढ़े तीस का चौथा हिस्सा साढ़े सात एक सूत, तो इस तरीके से हम इंची टेप रखेंगे तो यहाँ जहाँ पे भी साढ़े सात एक सूत आ रहा है वहाँ पे हम निशान लगा लेंगे। तो हमारा ये आ रहा है, हमने यहाँ पे निशान लगाना है।
ठीक है। अब अब हम आते हैं चेस्ट पे। तो गाइस जैसे चेस्ट पे आप, आप ये देखें, हमने कंधे से कंधा मैच किया इस तरीके से, हम गले का सेंटर इस तरीके से देखिए, हमने इस तरीके से सेंटर ले लिया है। अब गले का डीप जैसे ज़्यादा है, हमारा आर्मोल यहाँ पे है, ये आप देखें आर्मोल हमारा यहाँ पे है। इस तरीके से हम पूरा ये भी मैच कर लेंगे। ये प्रिंस पैनल का जो है जॉइंट बिल्कुल मैच कर रहा है और इस तरीके से देखिए हमारा बिल्कुल एक्यूरेट मैच कर रहा है, ठीक है। अब इस तरीके से जब हम माप करेंगे तो ये देखिए यहाँ पे से हम रखेंगे इंची टेप ऐसे इस तरीके से। चेस्ट हमारा साढ़े सैंतीस है, तो साढ़े सैंतीस जहाँ पे भी आएगा हम वहाँ पे निशान लगा लेंगे। ये हमारा है सवा नौ एक सूत, तो हम सबसे पहले यहाँ पे निशान लगाएंगे इस तरीके से, ठीक है। अब हमारा चेस्ट भी हो गया है, कमर भी हो गया है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं, मैं हाईलाइट कर दे रहा हूँ, यहाँ पे आर्मोल के पास है, ये दोनों निशान हमारे चेस्ट के हो गए, ठीक है, और ये हमारे कमर के हो गए। अब जो हमारा बैक पल्ला है, बैक पल्ले में भी हम सेंटर बनाएंगे। तो बैक पल्ले की डॉट हम आपस में मैच करेंगे इस तरीके से, ये आप देखें इस तरीके से हम डॉट मैच करेंगे। साथ ही साथ हमारा गले का डीप, ये जो ब्रॉडनेस है ये हम मैच करेंगे, क्योंकि हमारा जो सेंटर लिया जाएगा उसमें दोनों चीज़ें मैच करनी चाहिए। बेसिकली हमारा जो है गला ज़्यादा मैच करना चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से हम गले को मैच करते हुए साथ ही साथ देखिए हमारी डॉट भी मैच कर रही है, तो हम इसका भी एक सेंटर बना लेंगे। मैं आपको समझाने के लिए सीधी तरफ निशान लगा रहा हूँ, आप जब भी काम करें तो आप उल्टी तरफ निशान लगाएं, ठीक है। तो आप ये गलती ना करें, मैंने जस्ट समझाने के लिए आपको ये सीधी तरफ निशान लगा के दिखाया है। अब यहाँ पे देखिए साढ़े सात एक सूत जहाँ पे आ रहा है हम वहाँ पे निशान लगा लेंगे। तो ये हमारी कमर हो गई बैक वाले पल्ले की। अब इससे क्या होगा कि हमारे आगे और पीछे के दोनों पल्लों का सेंटर और साइड्स बिल्कुल इक्वल मैच करेगी। आप चाहें तो फ्रंट पल्ले से भी खाली आप सेंटर ले सकते हैं, बैक पे ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब इसमें एक काम और करना है, जब भी आप डीप गले में फिटिंग की सिलाई लगाएंगे तो अब आप देखें, मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ यहाँ पे, ये आप देखें जब हम यहाँ से फिटिंग की सिलाई लगा रहे हैं तब तो ठीक है, लेकिन जो हमारा ऊपर आर्मोल के पास है यहाँ पे गला ज़्यादा डीप है, तो यहाँ पे देखिए हमारा काफ़ी निकल रहा है। तो अब जब गला डीप हो तो कोशिश करें आप कि जितना ज़्यादा निकाल सकते हैं आप उतना निकाल दें, नहीं तो ये क्या होगा कि आपका आगे का पल्ला टाइट होता जाएगा और पीछे का पल्ला जो है लूज़ होता रहेगा, यहाँ से बैठेगा नहीं और आगे का फिट होता जाएगा। तो अब हमें क्या करना है, ये देखिए मैंने साइज़ के अकॉर्डिंग ये देख लिए, मैंने मेरे हिसाब से ये लगभग अगर हम इसको ऐसे सेट करते हैं इस तरीके से, इसको सीधा भी करते हैं प्लस हम इसको मैच कर लेंगे, और सीधा करने के बावजूद भी आप देखिए ये हमारा कितना निकल रहा है, तो इतना निकल रहा है, ये आप देखें हमारा अराउंड इतना निकल रहा है, ठीक है। तो इतना निकलने के बाद यहाँ पे आप देखें हमें यहाँ से मैच करना है, ये देखिए हमारा ये निशान आ गया। तो बैक वाले पल्ले का जो है हमें आर्मोल हमें अंदर आ गया है। और तरीका क्या है मैंने आपको बता दिया है। साइड खींचेंगे, जहाँ पे भी निशान आएगा वहाँ से हमें साइड के साइड का मार्जिन बराबर करना है और एक तरफ निशान लगा लेना है, उसी का दूसरा निशान दूसरी तरफ कॉपी कर लेना है। तो अब आप देखिए, अब हम इसमें साइड जिप के हिसाब से फिटिंग लगा रहे हैं। तो इस तरीके से देखिए, जैसे कि ये हमारा निशान है और ये निशान है, इसको हम ऐसे आपस में मैच करेंगे इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ पे आप देखिए सेंटर टू सेंटर मैच करना है इस तरीके से, और यहाँ पे हमारे निशान ऑटोमेटिक एक्यूरेट मैच कर रहे हैं, ठीक है। इस तरीके से हम निशान लगाएंगे। तो ये आप देखिए हम यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं इस तरीके से, ठीक है। जो हमारा डॉट पॉइंट है, डॉट पॉइंट के सामने तक हम सिल देंगे क्योंकि इधर जिप आ रही है। दूसरी साइड मैं पूरे में सिलाई लगा दूंगा, जिधर जिप आएगी उस साइड जो हमारा पैड का डॉट पॉइंट है उसके सामने तक हमें सिलाई लगानी है। तो यहाँ पे हमारा डॉट पॉइंट है तो हमने यहाँ तक सिलाई लगा लेनी है। तो गाइस आप देख सकते हैं मैंने एक तरफ का निशान लगा दिया है और सिलाई भी लगा दी है। अब दूसरी तरफ का देखिए, ये हमने सेंटर से सेंटर मैच करा, ये आप देखें, और ये हमारी कमर आपस में हमने मैच करी। और उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ से हम सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए आर्मोल का हमारा निशान ये है, पीछे वाले पल्ले का, और आगे वाले पल्ले का निशान ये है। तो हम ये आपस में निशान मैच करके एक सीधी सिलाई लगा देंगे। इधर भी देखिए मैंने सिलाई लगा दिया है और इस साइड भी लगा दिया है। अब देखिए जैसे कि चेस्ट हमारा था साढ़े सैंतीस इंच, तो जो हमारा रेडी होना चाहिए साढ़े उनतालीस इंच रेडी होना चाहिए खींच के। अब जैसे गला ज़्यादा डीप है ये खींच के होना चाहिए, ठीक है। तो हमें एक बार हम एक बार साइज़ क्रॉस चेक करेंगे इस तरीके से। ये देखिए अभी खींच के ये आप देखें साढ़े बीस आ रहा है, हाईएस्ट खींच के साढ़े बीस आ रहा है, तो मतलब हमें करीबन पौने बीस आना चाहिए, ये साढ़े बीस आ रहा है। और साथ ही साथ आप देखें क्यों आ रहा है, इधर का आप मार्जिन देखें और इधर का मार्जिन देखें, इस साइड का मार्जिन थोड़ा सा अंदर चला गया है। तो अब हम क्या करेंगे, जितना इधर मार्जिन है उतना ही मार्जिन हम इधर भी ले लेंगे, ठीक है। एक तो वो हमारा करेक्शन ठीक हो जाएगा, प्लस हमें क्या करना है, अब साइज जैसे कि साढ़े सैंतीस है चेस्ट, तो साढ़े सैंतीस के हिसाब से आर्मोल आएगा हमारा सत्रह इंच, ठीक है। इसमें तीन इंच कम किया तो चौंतीस आ जाएगा, चौंतीस का आधा सत्रह। तो अब हम आर्मोल चेक करेंगे, आर्मोल हमारा अराउंड आना चाहिए सत्रह। तो इस तरीके से हम आर्मोल क्रॉस चेक करेंगे। ये आप देखें आर्मोल हल्के से छोटे बड़े हैं, जो ऊपर वाला लेयर है वो माइनर सा बड़ा है आर्मोल। और आर्मोल हम जब ये ऐसे चेक करेंगे इस तरीके से, तो हमारा आर्मोल कितना आ रहा है ये आप देख सकते हैं। डीप गला है तो अगर हल्का फुल्का टाइट भी चल होता है तो चलेगा, बट लूज़ नहीं होना चाहिए। आर्मोल हमारा बिल्कुल एक्यूरेट आ रहा है। जो माइनर सा छोटा है, ये जो माइनर सा बड़ा है, इसको हम बहुत हल्का सा टाइट कर देंगे, ठीक है, इस साइड में। अब यहाँ पे देखिए जो हमारी ये साइड है, यहाँ पे देखिए जो हमारा मार्जिन है, ये आप देखिए, ये जो मार्जिन है अराउंड हमारा दो इंच है, ठीक है। तो हम इस साइड भी ये देखिए मैंने पीछे वाले पल्ले का मार्जिन हमने मोड़ दिया है। अब इधर भी हमें अराउंड दो इंच पे निशान लगाना है, ये आप देखिए ये। अब हम यहाँ से सिलाई लगा के इस पर मिला देंगे। तो इस तरीके से देखिए मैंने फिटिंग की सिलाई लगा दी है। अब इस, अब देखिए हमारा जो है आर्मोल भी बराबर हो गया है और इधर मार्जिन भी बराबर हो गया है और ये वाली सिलाई हम खोल देंगे। अब मैं आपको दिखाता हूँ हमारा चेस्ट भी ठीक आ जाएगा। तो इस तरीके से देखिए हमारा चेस्ट भी बिल्कुल ठीक आ गया है। डीप गला है तो डीप गले में क्या होता है कि हल्का फुल्का टाइट हो जाए वो चलेगा, लेकिन लूज़ नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो अब हम इसकी जो एक्स्ट्रा सिलाई है ये खोल देंगे। उसके बाद मैं आपको अब जिप लगा के दिखाता हूँ। तो दोस्तों जिप लगाने का भी तरीका बहुत आसान होता है, आप वीडियो पे बने रहें। साथ ही साथ अगर आप वीडियो पे नए हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और कोई भी क्वेरीज है तो प्लीज़ आप कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई भी दूंगा। अगर आप किसी टॉपिक पे वीडियो बनवाना चाहते हैं तो उस टॉपिक का नाम और उसका साइज़ आप शेयर कर सकते हैं, मैं वीडियो बना के अपडेट कर दूंगा। तो ये देखिए मैंने जो एक्स्ट्रा सिलाई थी वो खोल दी है, ठीक है। अब मैं इसमें आपको ज़िप लगा के दिखाता हूँ। ये हमारा ज़िप लगने के लिए तैयार हो गया है। मैं अब आपको ज़िप लगा के दिखाता हूँ। तो गाइस आप देखें ये कंसील ज़िप है, ठीक है, कंसील ज़िप है और हमारा बूट भी नॉर्मल है। अब मैं इसी बूट में मैं आपको बहुत इजी तरीका बताऊंगा ज़िप लगाने का। तो जैसे कि आप ये देख सकते हैं हमारी फिटिंग की सिलाई लगी हुई है, ऊपर जो फिटिंग की सिलाई आ रखी है, ठीक है, यहाँ तक मैंने आपको समझा दिया है। अब इसको आपने ऐसे खोलना है, इस तरीके से खोलना है, ठीक है। यहाँ पे हमें मशीन रखनी है ऐसे इस तरीके से। और यहाँ पे देखिए हमारी ये सिलाई आ रही है, तो एक हम हल्का सा निशान लगा लेंगे, ठीक है, ये निशान लगा लिए, पीछे वाले में ये निशान है। ज़िप हम इस तरीके से खोलेंगे, ठीक है। खोलने के बाद ये जो ज़िप है इसको हम हल्का सा ऐसे नखूनी मार लेंगे इस तरीके से। हमें इसमें बूट चेंज भी नहीं करना पड़ेगा और घुमाना भी नहीं पड़ेगा, इसी बूट पे हमारी ज़िप बहुत आसान तरीके से लगेगी, ठीक है। इसको हमें ऐसे मोड़ के सीधा कर लेना है इस तरीके से।
ये देखिए मैंने सीधा कर लिया है और सीधा करने के बाद अब हमें इसको इस तरीके से इसी के बराबर में इसी के ऊपर से बूट रखना है। और जो हमारी ये जो प्लास्टिक है, ये जो प्लास्टिक है जस्ट उसी के किनारे सिलाई लगानी है। ये देखिए यहाँ तक है तो इसको हम ऐसे पकड़ के सीधा कर लेंगे। ये देखिए ज़िप हमने खोल ली है, इस तरीके से हमने ज़िप खोल ली है, ठीक है। अब हम इस पे जो है सिलाई लगा देंगे। यहाँ पे देखिए मैंने टाकी लगा दी है। अब हमें धागा अभी नहीं काटना है, हमें मशीन चला के नीचे उतार लाना है इस तरीके से, क्योंकि धागा काटेंगे तो वो धागा थोड़ा बहुत छूटेगा, वो हमारे जिप के लॉक में फंसेगा। इस तरीके से हमने धागा कट करके साफ़ कर देना है, ठीक है। अब ये आप देखें हम जिप लगा के देख रहे हैं, ये हमारी जिप बिल्कुल इजी तरीके से लग रही है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करना है, हमें एक निशान लगा लेना है। ये देखिए जहाँ जिप ख़त्म हो रही है वहाँ पे हमें एक निशान लगा लेना है इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ पे जो जिप का स्टार्टअप है, हमें एक जिप के पास ये यहाँ पे निशान लगा लेना है, ठीक है। तो हमें मैच करने में आसानी रहेगी। उसके बाद हम ये जिप वापस पूरी खोल देंगे इस तरीके से, ये हमने वापस खोल दिया है, ठीक है। अब इसी जिप को हम ऐसे रखेंगे, पीस हम वापस पलट देंगे, ठीक है। यहाँ पे आप देखें निशान मैच कर रहा है और ये निशान मैच कर रहा है। जिप की स्टार्टिंग और फिटिंग का बिल्कुल एक्यूरेट मैच कर रहे हैं। इसको हम ऐसे ले जाएंगे, ठीक है। तो ये देखिए मैंने सिलाई लगाना स्टार्ट कर दिया है, टाँकी लगा ली है और ज़िप को हम ऐसे खोल के रखेंगे, ऐसे खोल के, ठीक है। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये जो निशान है इसे हमें बिल्कुल इस पे मैच कर देना है, इस पे इस तरीके से मैच कर देना है। अब ये आप देखिए हमारा पीछे का जो पल्ला है थोड़ा बड़ा हो रहा है, तो इस पल्ले को हमें क्या करना है कि पूरे पीस में बहुत हल्का हल्का ऐसे नम कर देना है, ठीक है। इसी तरीके से, इस तरीके से नम कर देना है ताकि हमारे पूरे पीस में इक्वली आए। और इसको हमें इसको ऐसे खोल के रखना है, जिप को इस तरीके से खोल के रखना है, ऐसे पकड़ के लें और हल्के हाथों से एक बार सिलाई लगा दें। इस तरीके से देखिए मैंने सिलाई लगा दी है और ये जो है हमें जड़ से कट कर देना है, यहाँ का भी हमें कट कर देना है, ठीक है। अभी आप देखें हमारी ज़िप लग के तैयार हो चुकी है। इस लॉक को ऐसे इस तरीके से निकालना है और इसको खींचना है।
तो ये आप देखिए बहुत आसानी से हमारी ज़िप लग चुकी है और ब्लाउज़ की फिटिंग भी लग चुकी है। और सामने की तरफ से हमारा ये देखिए ये लुक आ रहा है, ठीक है। पहनने के बाद ऐसे लुक आएगा। ये आप देखें बिल्कुल एक्यूरेट मैच कर रहा है और ज़िप चलाने में भी बहुत स्मूथ है, बिल्कुल नीट एंड क्लीन है। ये आप देखें बहुत स्मूथली चल भी रही है। अब ये जो एक्स्ट्रा लेस, ये ज़िप का जो मार्जिन है इसको हमें आधे इंच के मार्जिन से कट करना है, ठीक है। इस तरीके से कट करना है। और कट करने के बाद ये जैसे कि आपका ये है, इसी के अंदर ऐसे ऐसे करना है, ठीक है। इसको ऐसे करके इसी में ऐसे इस तरीके से मोड़ देना है और यहीं पे बिल्कुल किनारे पे सिलाई लगा देनी है एंड में। ये देखिए हमारी ज़िप बिल्कुल एंड में लॉक हो चुकी है। अब इसका लॉक जो है हमारा उतर के नीचे नहीं आएगा, यहाँ से हमारी ज़िप बिल्कुल लॉक हो चुकी है, ठीक है। ये आप देखें ये हमारी लॉक हो गई है। जिस तरीके से मैंने उधर का लॉक किया है उसी तरीके से मैंने इसको भी ऐसे मोड़ना है, मोड़ के इसी के अंदर ऐसे फिक्स कर देना है, ठीक है। और इस पर हम एक सिलाई लगा देंगे, बिल्कुल एंड में सिलाई लगाएंगे ताकि ज़िप हमारी पूरी नीचे तक आए, इस तरीके से। ये आप देखें इसका जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट कर देंगे, ठीक है। तो अगर आपको लगता है कि यहाँ पे मार्जिन ज़्यादा है तो अगर ज़्यादा है कट कर सकते हैं, तो उसे आप कट करके भी निकाल सकते हैं इस तरीके से। जैसे कि आप ये देखिए बहुत हल्का सा ज़्यादा हो रहा था तो मैंने निकाल दिया, इसमें ज़रूरत नहीं है। अब आप देखिए हमारी ज़िप बिल्कुल लग के तैयार हो चुकी है। तो इस तरीके से मैंने पूरा ब्लाउज़ आपको कंप्लीट करके दिखाया है। अगर आपको इसकी स्टार्टिंग की वीडियो देखनी है तो आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। और आपको ये वाली वीडियो कैसी लगी, आपको ये कितना नॉलेज हुआ, कितना आपको सीखने को मिला इस वीडियो में, आप प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। ये हमारे फाइनल ब्लाउज़ की फिनिशिंग है। कमर में आप देख सकते हैं कमर में लेस लग रही है, लेस भी बिल्कुल नीट एंड क्लीन है और वेल फिनिश के साथ लगी हुई है। इस तरीके से मैंने लेस लगाई है, आप देखें ये हमारी अंदर साइड की फिनिशिंग है। लेस हमने एक पट्टी पे लगाई है ताकि बिल्कुल नीट एंड क्लीन है। तो I hope आप इसको इस वीडियो में काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। इसी तरीके की और वीडियोस देखने के लिए चैनल पे विजिट करें। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।